हेलो स्टूडेंट्स स्वागत है आप सभी का आए देखते हैं एक्सरसाइज 12.1 इसका कोश्चन नमबर 8 और इसमें कहा गया है एक पार्ग में खेल रहे विभिन आयू वर्गों के बच्चों की संख्या का एक यादरिचिक सर्वेक्षन रेंडम सर्वेज इसको हम बोलते है करने पर निमलिखित आकड़े प्राप्त हुए तो यह हमें आकड़े प्राप्त हुए है आयू वर्षों में बच्चों की संख्या एक से दो वर्ष के बीच में पाच बच्चे दो से तीन तीन बच्चे और इस तरह से दिया हुए उपर अपर यद्य य केड़े आकड़े प्राप्त आयद करने के लिए एक आयद चित्तर हसा आयद चित्तर हमें बनाना ए प्यारे पैट्चों यहाँ पे जो सबसे important बात note करने वाली है यहाँ पे आप देखाँगे जो वरगंतराल है एक से दो, दो से तीन, तीन से पाँच ब्राबर नहीं है देखो एक से दो में एक का डिफरेंस है, दो से तीन में भी एक का डिफरेंस है, तीन से पाँच में दो का डिफरेंस हो गया, पाँच से साथ में भी दो का डिफरेंस हो गया, साथ से दस में तीन का डिफरेंस हो गया, दस से पंदरा में पाँच का डिफरेंस हो गया, पंदर तो नहीं है क्योंकि यह तो उसके हिसाब से हमें इसको हल करना है तो यहां पर आप इसके लिए क्या करेंगे हमने सबसे पहले लिख लिया जो आयू वर्षों में यहाँ पर अपने यूज़ कर ली और बच्चों की संख्या हमने लिख ली अब आप देखें इसमें हम कैसे करेंगे इस कोशन को कि सबसे पहले हम लिखते हैं Raphale की चुडाई यह वरगंत्राला को हमाँरे इसमें चुडाई है कि कितनी होगी अब एक से दो तक दो मसे एक माइनिस करेंगे तो अब uploads की टुडाई एक ही हुई यहां पर हमारे पास यह वरक की चुड़ाई एक हो जाती है एक अगे बढ़ते हैं दो से तीन में तीन में से दो बाइनस करोगे फिर भी एक ही रही पाँच में से तीन चले गए तो दो रहे गए दो है यहां पर कि यहां पर भी दो है दस में से साथ यह तीन हो जाएगा वारे पास पंदरह से दस पाच और सत्रह में से पंदरह दो तो यह हमारे पास वरक की चुड़ाई आगी,预DR percent और में ब्रैथ के लिए हमने बिख दिये है अब जो हम आयत चित्र बनाएंगी तो उसमें जो आयत है है F F मतलब frequency यानिके बच्चों की संख्या बारम बार था जिसको हम बोलते हैं तो frequency बटे में B B मतलब वरक की चुड़ाई गुणा में L B तो lowest breath यानिके सबसे चोटी चुड़ाई जो इसमें है तो आप सबसे पहले तो इसमें सबसे चोटी चुड़ाई देखो देखो एक, एक, दो, दो, तीन, पांच, दो तो सबसे चोटी इसको कहलो या इसको कहलो तो सबसे चोटी हमारे पास जो L B का मान है LB का आमान हमारे पास वो एक है यह आप द्हान लखोगे अब आप देखो आयत की जो लंबाई है हम कैसे रियाद करेंगे तो आयत की लंबाई के लिए सबसे पहले frequency है निके बारम बारता बारम बारता कितनी है पांच पांच लिख दिया हमने बटे में B B का मान है एक गुना में LB LB तो सबका एक ही रहेगा एक पांच एक हम पांच तो यहां से में पांच मिल जाएगा अब इसके किसमें कितना हो जाएगा तीन बटे में एक गुना में एक यानिके तीन आ जाएगा अब की बार छें बटे में, छें बटे में दो, गुना में एक, तो दो एकम दो, दो तिया छें, तो यहाँ पर भी हमारे पास तीन आ जाएगा, अब यहाँ पर कितना आ जाएगा, बारें बटे में दो, गुना में एक, तो इस पर कट जाएगा, दो एकम दो, दो चीके बारें, छें एकम जहे और यहाँ पे 9 बटे में 3 गुना में 3 यहाँ पे 3 आ जाएगा और यह 10 बटे में 5 गुना में 1 पांच खर पांच दोए तो दोए तो यह जाएगा चार बटे में 2 गुना अब देखों हम इसको कैसे करेंगे अब यह हम इसको यूज करेंगे इसमेंसे तो आप झाल के पर ऑब आप देखेंगे कि जो कि वरग की चुडाई है यह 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 उजड़ा होगी और जो नगाले यह उजड़ा काहा से सटरह तक चल रहे हैं तो हम जो ग्राप यपर है हमारा यहां पर एक सिसटरह तक लगा नहीं तो जिरो एक दो तीर चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारे बारे तीरे चोदें पंदरें सोले और सतरे मैं 12 सकते हैं कि ने उंट होगा सकते हैं वार्गॉल कि यह उड़िंस के लिए आप देखेंगे इसमें जो बच्छों की संख्या, आशिया केसरे जो लंबाई, यह देखो वा का तक जा रही है। accum लंबाई सब ज़ादा कितने तक जा रही है। यहां पर यह हमारे पास इसमें देखना है छें तक वह जा रही है तो यहां पर एक दो तीन चार पांच और यह चें तो यह हो है हमारे पास अब प्यारे में चुआ आप देखो इसको हम कैसे प्लोट करेंगे सबसे पहले देखो हमारे पास जो वर्गंत्राव एक से दो है उसकी चुड़ाई एक है और उसके लंबाई पांच है एक से दो यह वाला एक से दो में जो चुड़ाई है हमारे पास वह कितनी है एक से दो में चोड़ाई तो होगी एक और लंबाई उसकी कितनी है पाँच एक से दो में चोड़ाई तो एक ही होगी यह होगा और लंबाई उसकी पाँच यहां तक है यानि कि यह हो जाएगा हमारे पास मुझे लगते हैं पहरे बच्चों तो आप देखेंगे कि हमारे पास एक से दो के लिए जो चुड़ाई है वो एक है और जो लंबाई या वो पांच है अब दो से तीन के लिए दो से तीन के लिए चुड़ाई एक है और लंबाई तीन है तो यहां पर यह ऐसे आ जाएगा लंबाई ये देखो तीन होगी दो से तीन के लिए अगे चलते हैं नेक्स्ट में क्या का गया है नेक्स्ट अगर आप देखें तो नेक्स्ट में है तीन से पाँच के लिए चोड़ाई दो है तीन से पाँच ये दो लेने हैं दो बुक्स लेने हैं तीन से पाँच के लिए चुड़ाई तो हमारे पास दो होगी और लंबाई तीन होगी तीन से पाँच यह रहा यहां से यहां तक और लंबाई फिर वही तीन है तीन से पाँच ठीक है तो कि बार यह इसकी चुड़ाई दो थी तो हम इसको भी मिला देए अब आगे आगे पात से साथ चुडाई दो लंबाई छे पात से साथ चुडाई दो लंबाई छे पात से साथ के लिए छे यहाँ पे है पात से साथ के लिए चुडाई दो होगी एक दो और लंबाई हमारे पास 6 हो जाएगा तो यह हमारे पास 6 हो जाएगा ठीक है next again 7 से 10 चुड़ाई तीन है और लंबाई भी तीन है साथ से 10 यहां से यहां तक साथ से 10 तीन होगी और लंबाई भी तीन है तो लंबाई तीन है यह रहा शाथ से 10 आप इसको भी स्केल के साथ ही कर ले यह नेक्स्ट दस से पंदरा चुड़ाई पास और लंबाई तो 10 से 15 10 से 15 में यहां तक चुड़ाई तो 5 होगी 10 से 15 और लंबाई कितनी है लंबाई यह हमारे पास 2 तो दो तक लेना है यह 10 यह 15 है 10 से 15 तक अब इसको ऐसे भी लगा देने और यह दो गया ठीक है यह हो जाएगा हमारे पास नेक्स्ट है हमारे पास 15 से 17 वरक की चुड़ाई दो है और जो लंबाई है वो भी दो है 15 से 17 दो यह भी दो पर ही चला हुए तो 15 से 17 15 से 17 हो जाएगा हमारे पास और यह भी दो ही है तो 15 से 17 के लिए हम दो पर लगा देते हैं कि अगरे बच्चों इस तरह से आप जो आपके पास इस तरह कोई कोशन आता है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे उसकी वरक के चुड़ाई और आयत की लंबाई ग्याद कर लेंगे और उसके हिसाव से फिर उस कोशन को हम कंप्लीट करेंगे तो यहां पर हमारा जो यह कोशन है वो कंप्लीट हो जाता है आप इसको थोड़ तुकि काफी इंपोर्टेंट कोशन है तो आप इसको अच्छे से एक बार दो तिन बार इसको आप करके देखेंगे तो आपकी प् हो जाएगा. Thank you very much.